मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंख तो यूँ ही फड़फड़ाते हैं, हौसलों में उड़न होती है। जय हिंद। आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा 30 दिन में पढ़कर बोर्ड परीक्षा में 90 प्लस मार्क कैसे लाएं। आज के वीडियो में यही बताऊंगा आप लोगों को, केवल वीडियो को पूरा देखना है और आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, इसी तरह के आपको वीडियो प्रोवाइड करूंगा। अगर आप कुछ भी नहीं पढ़े हो तो एक महीने के अंदर में 90% तक ला सकते हो। मैं आज के वीडियो में 5 टिप्स बताऊंगा, आप लोगों को केवल वीडियो को पूरा देखना है और ये टिप्स को फॉलो करना है। चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहली टिप्स क्या है, आप लोगों को ये फॉलो करना है। सबसे पहली टिप्स ये है कि सबसे पहले आपको एक टाइम टेबल बनाना है। एक टाइम टेबल बनाना है जो आपके बोर्ड एग्ज़ाम के लिए ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी है। तो टाइम टेबल कैसा होगा यही भी बताऊंगा। चलो देखते हैं टाइम टेबल आपका कैसा है। तो आपकी बोर्ड परीक्षा से समय निकल गया है, जुलाई भी चला गया, अगस्त भी चला गया, सितंबर भी चला गया, अक्टूबर भी, नवंबर और दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये सभी चले गए हैं। आपके पास कुछ भी नहीं बचा है, टाइम केवल एक महीने का बचा हुआ है। तो आप लोग कैसे टाइम टेबल क्या करेंगे, मैं आपको एक ऐसा टाइम टेबल बताऊंगा जो आपको फॉलो करना है। तो सबसे पहले आपको 2 घंटे सुबह 4 बजे से और 6 बजे तक हिंदी पढ़ना है। इससे क्या होता है, सुबह से पढ़ने से के लिए, क्योंकि ये बहुत ही सरल होता है और आपका माइंड फ्रेश होता है, क्योंकि ये एक हिंदी एक ऐसा टॉपिक है जो आपको फुल के फुल मार्क ला सकता है और अच्छे परसेंटेज आ सकते हैं। तो आपको सुबह 4 बजे से और 6 बजे तक ये हिंदी पढ़ना है 2 घंटे। उसके बाद में अब आप दो, 4 से और 6 बजे तक पढ़े, उसके बाद में 2 घंटे आपने खाना खाया, सब ये हो गया। उसके बाद में 2 घंटे में क्या करना है, उसके बाद में 2 घंटे 8 बजे से फिर पढ़ने में बैठ गए और 10 बजे तक आपको गणित पढ़ना है। इसमें जो मॉडल पेपर है उसको सॉल्व करना है, जो मॉडल पेपर है उसको सॉल्व करना है, जो प्रीवियस पेपर है उसको सॉल्व करना है और जो इम्पोर्टेंट है उनको सवाल को लगाना है। ये 10 बजे, 8 बजे से और 10 बजे के बीच में 2 घंटे आपको गणित पढ़ना है। ये बहुत ही बेस्ट टाइम है गणित के लिए। उसके बाद में अब आपको 2 घंटे ये हो गए। उसके बाद में आप क्या करना है कि 1 घंटा केवल 12 बजे से 1 बजे तक आपको एक सामाजिक विज्ञान पढ़ना है। ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है, आपको ये भी एक अच्छी परसेंटेज लाता है। इसको 1 घंटा केवल पढ़ना है, हर दिन यही फॉलो करना है टाइम टेबल। पहले हिंदी पढ़ना है, उसके बाद में गणित और उसके बाद में 1 घंटा सामाजिक विज्ञान। अब उसके बाद में दो बजे से। अब जैसे आप लोग बोर भी हो जाएंगे, इसलिए मैं टाइम टेबल ऐसा बनाया हूँ जो अलग-अलग टाइम टेबल है। तो दो घंटा फिर पढ़ना है इसमें तीन बजे से और पाँच पी एम तक। इसमें आपको विज्ञान में क्या पढ़ना है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो। फिजिक्स में न्यूमेर, केमिस्ट्री में न्यूमेरिकल, इसमें सवाल लगाना, बायो में पढ़ना, जो इम्पोर्टेंट है मॉडल पेपर है उनको सॉल्व करना और पढ़ना। ये दो घंटे आपके लिए हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के लिए। इसको अच्छी तरीके से पढ़ना है तीन बजे से पाँच बजे तक। अब उसके बाद में पाँच से छः सात, एक घंटा का टाइम है आपके पास। खुलो, खेलो, कूदो और, और सारे काम करो। उसके बाद में अब क्या करना है, ये पहला पॉइंट है, केवल टाइम टेबल बता रहा हूँ, अभी चार पॉइंट रह गए हैं उसको भी आपको बताऊंगा। तो दो घंटे में सात से नौ बजे तक आपको इंग्लिश पढ़ना है। ये जो इम्पोर्टेंट हो, क्योंकि आपके पास टाइम भी नहीं है तो मॉडल पेपर में जो दिया गया हो उस पर जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है उसको पढ़ो और कुछ नहीं करना है। उसके बाद में हो सके तो रिवीजन करें, जो आपके पास टाइम हो तो रिवीजन कर सकते हैं, क्योंकि सात से नौ बजे तक इंग्लिश पढ़ेंगे, उसके बाद में जो टाइम बचे तो रिवीजन करें। अब दूसरा टिप्स क्या है, दूसरी टिप्स है पिछले साल के पेपर को सॉल्व करो। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, हर विषय में दूसरे जो पिछले साल के पेपर हैं उसको सॉल्व करो, क्योंकि अभी लॉकडाउन चल रहा था तो जो परीक्षा आपकी लोगों की हो, मॉडल पेपर सॉल्व करने से ये होता है कि जैसे आपको पैटर्न के बारे में पता चलता है कि पेपर कैसा आएगा, उसको सॉल्व करना है। और बच्चों को पढ़ाई नहीं हुई है इसलिए चलते पिछले साल का ही प्रश्न पत्र आपके एग्जाम में आएगा, तो आपको ये पिछले साल के पेपर को सॉल्व करना है। और उसके बाद में अब तीसरी क्या है, तीसरी लिखकर याद करने का प्रयास करें। अब जैसे आप लोग सभी विषय को पढ़ेंगे उसको लिख लिखकर प्रयास करेंगे, क्योंकि लिखने से होता है कि हमारे माइंड में ज़्यादातर जल्दी बैठता है, इसलिए आपको लिखकर प्रयास करें, लिखकर याद करने का प्रयास करें। ये बहुत ही मेन टिप्स है। अब अगली चौथी टिप्स क्या है, चौथी टिप्स है हैंड राइटिंग सुधारें। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा हैंड राइटिंग सुधारें, दो से तीन पेज में हर रोज़ लिखें, जो जो मतलब पढ़ेंगे और उसी टाइम आपको जैसे सामाजिक विज्ञान पढ़ना है तो इसी में आप लोग इसको लिखकर दो तीन पेज उसके बाद में पढ़ना है, तो इसको रिवीजन करते रहेंगे तो आपकी हैंड राइटिंग सुधर जाएगी। इससे आपके दस बीस नंबर हर विषय में मिल जाते हैं। अब अगली पांचवी क्या है टिप्स, आपको सोशल मीडिया से दूरी बनाए रखना है, क्योंकि अब एक महीना बचा आपके पेपर, तो आपको ना ही मोबाइल चलाना है, ना ही फेसबुक, ना ही रील, ना टिकटॉक, ना मौज, कुछ नहीं देखना है, केवल पढ़ाई ही पढ़ाई करनी है और कुछ नहीं करना है। इसी प्रकार से आपको पढ़ाई करनी है अच्छी तरीके से, यही टाइम टेबल को फॉलो करना है। और वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, मिलते अगले वीडियो।